हेलो दोस्तों, polytechnic learning seven seven classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज 29 तारीख है और आप सभी को पता होगा यूपी polytechnic प्रवेश परीक्षा यानी कि यूपी polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2022 का admit card आने वाला है सभी ग्रुपों का, ठीक है। चाहे वो ए ग्रुप हो, चाहे वो बी ग्रुप हो, चाहे कोई भी ग्रुप हो, सभी ग्रुपों का पेपर जो admit card है वो आने वाला है, आज आने वाला है। लेकिन दोस्तों एक बात यहाँ पर पहले मैं और भी बता देता हूँ कि ये इसमें जो इस वीडियो में मैं बताऊँगा आपको क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊँगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि admit card आपका कितने बजे आएगा। आप सभी लोग बेसब्री से बहुत ही ज़्यादा अपने admit card का इंतज़ार कर रहे होंगे, मैं ये सभी से आशा भी करता हूँ और बहुत सभी बच्चों के कमेंट्स भी आ रहे हैं, इस वजह से मुझे वीडियो देना पड़ा है आप सभी को कि admit card आपका कितने बजे तक आने के चांसेस हैं और सभी ग्रुप का जो admit card कार्ड होगा आएगा उसका फॉर्मेट किस तरीके से होगा। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर थंबनेल पे भी लगा दिया कि किस तरीके से आपका admit card का जो था वो होगा, फॉर्मेट होगा, किस तरीके से होगा। और दूसरी बात आपको स्टेप बाय देखिए यहाँ पर कंप्लीटली मैं लाइव पहले ही मैं बता दे रहा हूँ दोस्तों, आप वीडियो स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, मैंने जो रियलिटी वही बता दूँ। देखिए यहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप मतलब यानी कि एक ओवर ओवरव्यू दे दूंगा कि किस तरीके से, लेकिन लाइव मैं आपको download करके तभी दिखाऊंगा जब आपका admit card आ जाएगा। पहली बात तो मैं ये आपको दोस्तों बता दूं कि आज ही कंफर्म हो जाएगा, यानी कि आज उनतीस तारीख को ही कंफर्म हो जाएगा कि आपका एग्जाम पोस्टपोन होगा या फिर आपका एग्जाम होगा, ठीक है ना। तो दोस्तों कितने बजे तक की टाइमिंग है और किस तरीके का आपको क्या है, कहाँ से मैंने सारी न्यूज़ कलेक्ट की है, वो सभी कुछ इस वीडियो में मैं आपको जल्द से बता देता हूँ। तो सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ दोस्तों कि ये जो आपकी यूपी polytechnic की जो संभावित समय सारणी थी, पहली बात तो एक बार साफ साफ लिख देख लिया करिए। देखिए उन्होंने जो भी update होती है, देखिए ये उन्होंने संभावित दी है, इनको कंफर्म नहीं कहा कि इतने से इतने तारीख से ये एक संभावना होती है, लेकिन हाँ वो, वो इनका कंफर्मेशन होता है, लेकिन कभी-कभी थोड़ी सी चीज़ें टल भी जाती हैं। आप सभी को पता होगा कि जो एग्जाम जो एग्जाम फॉर्म भरने की जो डेट थी, यानी कि यूपी polytechnic फॉर्म भरने की डेट थी, वो दो बार बढ़ी थी। इसी अकॉर्डिंग ये माना जा रहा है कि अभी आपके जो एग्जाम है वो हो सकता है बढ़े, लेकिन ये कंफर्म अभी नहीं कहा जा सकता क्योंकि आज admit card आने वाला है। तो आपका जो admit card आने वाला है ऑफिशियली यहाँ पर देख सकते हैं कि उनतीस तारीख को, यानी कि उनतीस पाँच दो हज़ार बाईस को admit card आने वाला था। अभी तक दोस्तों कितना टाइम हो गया, नौ बज के छप्पन मिनट हो चुके हैं, लेकिन अभी तक आप सभी का admit card नहीं आया है। तो कितने बजे तक आएगा वो भी मैं आपको बता दूंगा इसी वीडियो में। मैंने अभी ऑनलाइन भी चेक किया तो कुछ ऑनलाइन वेबसाइटों में भी अभी भी वही दिखा रहा है कि admit card release date उनतीस मई 2022। ये भी मैंने अभी जस्ट गूगल पे ही ये सर्च किया है ऑफिशियली तभी। लेकिन जब आपका admit card आ जाएगा तो किस तरीके से उसका क्या फॉर्मेट होगा और कहाँ से आपको दिखेगा admit card, वो चीज़ें मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। थोड़ा सा ओवरव्यू मैंने पहले ही बता दिया है, स्टेप बाय स्टेप जो download करने का लाइव इस बार का वो मैं अलग आपको वीडियो बनाकर दूंगा जब वो आ जाएगा, ठीक है। तो पहली बात तो देख लीजिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों। जब आप jeecup dot N I C dot in पर जब आप लॉगिन करेंगे दोस्तों तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, पहली बार देख लीजिए, किसी आपको अदर वेबसाइट पर नहीं जाना है, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर एक बात देख लीजिए, यहाँ पर साफ साफ दिया हुआ है लेटेस्ट न्यूज़, यहाँ पर आप साफ साफ देख रहे होंगे लेटेस्ट न्यूज़, यहीं पर आपको लिखा हुआ नजर आएगा admit card release date, ठीक है ना। ये पहले का मैंने वो ले के रखा है इस वजह से है, यहाँ पर आपका सारा का सारा दिख जाएगा।
या फिर ठीक है, यहाँ पर उसके बाद अप्लाई फॉर jeecup सेक्शन पर आप करेंगे क्लिक, तो किस तरीके से जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके का फॉर्मेट आ जाएगा। रजिस्ट्रेशन कैंडिडेट इसी तरीके का आपको फॉर्मेट आ जाएगा, यहाँ पर आप देख रहे होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर डालना होगा, पासवर्ड डालना होगा और ये जो आपका दिया हुआ कैप्चा, ये आपको यहाँ पर कैप्चा डालना होगा और उसके बाद आपको साइन इन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप साइन साइन इन पर क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म खुल जाएगा और फॉर्म खोलने के बाद आपका admit card दोस्तों इस तरीके का आएगा। सबसे पहले तो मैं दोस्तों बता दूँ, ये admit card दोस्तों पुराना है, बस मैं आपको फॉर्मेट बता रहा हूँ कि आप सभी का admit card किस तरीके से आएगा, ताकि आपको हो सकता है कुछ बच्चे हों जो दोबारा मतलब दूसरी बार एग्जाम दे रहे हो, लेकिन बहुत सारे बच्चे होते हैं जो न्यू दे, दे रहे होते हैं तो उनको एक उत्सुकता होती है कि मेरा admit card किस तरीके से रहेगा, ये बाद में भी प्रॉब्लम हुई उन्हें पता नहीं चलता है। तो कुछ चीज़ें यहीं पर मैं बता देता हूँ, हो सकता है वो अगर वो चीज़ें आपके admit card में नहीं देख रही तो आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी है। मैंने पहले बता दी ये पुराना मतलब पुराना है admit card, ये पुराना admit card है, बस यहाँ पर आपको एक फॉर्मेट समझाने की कुछ चीज़ें मैं समझाने के लिए इस वजह से मैंने ये यहाँ पर लगाया। सबसे पहले तो बता दूँ कि यहाँ पर आपका सबसे पहले तो कैंडिडेट नेम देख लेना, आपका नाम सही है या नहीं है, कोई स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं है। इसके बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन अपना नंबर भी अपना एक दोस्तों ये चीज़ें होती हैं, देखिए आप जाएंगे कैफ़े पर या फिर अपने से भी आप मैं डाउनलोड करने का तो प्रोसेस मैं बता ही दूंगा किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है। अगर कैफ़े वगैरह में भी जाते हैं तो भी, लेकिन दोस्तों आपको वहाँ वो सारी चीज़ें दूसरे लोग नहीं देखते, लेकिन आपको अपना एप्लीकेशन नंबर जरूर देखना है। इसके बाद सारी चीज़ें आपको चेक करनी, जैसे जेंडर है ये चेक करना है, आपको ग्रुप चेक करना है। ऐसा तो नहीं है कि आपने एक ग्रुप का भरा था फिर धोखे से आपने के ग्रुप का भर दिया, आपको ध्यान होगा कि मैंने ए ग्रुप का भरा है और ए ग्रुप की पढ़ाई कर रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा आप कहीं तो आपने के ग्रुप से तो नहीं भर दिया है। इसके बाद आप अपनी डेट ऑफ बर्थ जरूर चेक करें, क्योंकि जब आप एग्जाम देने जाएंगे वहाँ पर जब आईडी प्रूफ ले जाएंगे तो एक डेट ऑफ बर्थ वगैरह चेक होती है। इसके बाद आपको डोमिसाइल भी चेक होगा, स्टेट की एलिजिबिलिटी में डोमिसाइल यूपी है या फिर अदर अदर देन यूपी होगा तो भी वो यहाँ पर लिख के आएगा। आपका जो यहाँ पर एड्रेस होगा एड्रेस लिख के आएगा, ये साफ एड्रेस भी दोस्तों सही तरीके से चेक कर लें, कोई गलती तो नहीं है। अगर कोई गलती हो तो ज़रूर दोस्तों इन सब सारी चीज़ों में अगर कोई भी गलती हो तो मुझे कमेंट्स में अभी बता देना, ठीक है ना। या फिर मैं जब बताऊँगा दूसरा वीडियो लाऊंगा जब लाइव का तो उसमें भी बता देना जो भी गलती हो आप, या फिर मुझे आप इंस्टाग्राम मेल या फिर टेलीग्राम कहीं पर भी मैसेज मुझे कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख लीजिए साफ साफ, पहली बात तो आपका देखिए हो सकता है कुछ आपको यहाँ पर आपका फोटो साफ साफ दिखना चाहिए, हो सकता है आपने साइन वाला लगाया फिर नीचे हो सकता है नेम वाला लगाया, कोई दिक्कत नहीं है आपका, यानी कि आपका फोटोग्राफ साफ साफ दिखना चाहिए। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर आपका एग्जामिनेशन सेंटर एंड एड्रेस रहेगा कि कहाँ पर आपका एग्जाम एग्जाम सेंटर है, प्रॉपर एड्रेस यहाँ पर दिया रहेगा। आपके एग्जाम सेंटर में भी कोई प्रॉब्लम होती है, आपको कॉलेज नहीं मिल रहा है तो भी आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपका लेफ्ट हैंड थंब का जो इंप्रेशन है वो यहाँ पर साफ साफ दिखना चाहिए और दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है ये जरूर देख लेना दोस्तों। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर सबसे कॉर्नर में क्या होगा, तो सबसे कॉर्नर में यहाँ पर देख लीजिए, सबसे कॉर्नर पे यहाँ पर सिग्नेचर आप कैंडिडेट यानी कि आपके सिग्नेचर, आपके सिग्नेचर होंगे, आपके सिग्नेचर जो शो रहे हों, शो हो रहे होंगे, दिखाई दे रहे होंगे। दोस्तों इन सारी चीज़ों में जो मैंने सारी चीज़ें बताई, एक एक चीज़ें आपको मैच कर लेना है। अगर कोई भी कुछ भी चीज़ अगर कहीं नहीं दिख रही है या फिर कुछ भी ऐसा हो सकता हो सकता है कि दोस्तों क्या होता है कि जब आप कैफ़े में डाउनलोड करवाने जाते हैं तो हो सकता है वहाँ पर फोटोग्राफ आपकी नहीं आ रही हो, उनके स्कैनर में प्रॉब्लम हो, या फिर आपका लेफ्ट हैंड थंब, ये जो थंब का इंप्रेशन हो सही ना आ रही है, या फिर सिग्नेचर वगैरह सही ना आ रहा हो, और वो कहते थे नहीं नहीं चल जाएगा, कैफ़े वाले कहते हैं अरे कोई बात नहीं चल जाएगा, ये सब सारी चीज़ें कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्तों ये गलती मिस्टेक ना करें, बिल्कुल दोबारा से प्रिंट आउट निकलवा लें। अगर फिर भी कोई डाउट है या फिर कोई भी परेशानी आए तो मुझे कमेंट्स में, टेलीग्राम, ईमेल, इंस्टाग्राम कहीं पर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मैं बिल्कुल हूँ। दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से मैंने फॉर्मेट बता दिया और कितने बजे तक हाँ दोस्तों आएगा आपका admit card ये भी बता देता हूँ। तो दोस्तों जो आपका admit card है वो आपका admit card देखिए अभी तो एक पर गेस कर रहा हूँ कि आपका दो से चार बजे तक आ जाएगा, यानी कि शाम के, सॉरी एक बजे से दोपहर के एक बजे से शाम के चार बजे तक आपका admit card आ जाना चाहिए। अगर इतने बजे के बीच नहीं आता है तो फिर आपका लगभग नौ बजे रात तक आपका admit card आएगा। इन दो टाइम के बीच आपका ये admit card आएगा। ये मेरे अनुसार गेस है जो मैंने रिसर्च की उसके आधार पर मैं बता रहा हूँ दोस्तों। ये कहीं पर ऑफिशियली कहीं पर लिखा नहीं गया क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं पिछले साल से काउंसलिंग वगैरह की जो भी आपकी सीटें रहती है, फिर रिजल्ट रहता था, उसी के अकॉर्डिंग और मेरे रिसर्च के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ कि पहले, पहले बता दे रहा हूँ कि आपके एक तो टाइमिंग ये एक बजे से लेकर के चार बजे तक है शाम की, या फिर अगर इस बीच नहीं आता तो फिर आपका नौ बजे लगभग आपका फिर admit card आएगा। अगर इसके पहले भी आ जाता है या फिर इसके इधर उधर थोड़ा आ जाता है तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, या फिर आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं ताकि मैं अदर बच्चों की भी हेल्प कर पाऊँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ग्रुप ए की तैयारी आठ दिनों में कैसे करें, ग्रुप के की तैयारी आठ दिनों में कैसे करें, इसके मैंने ऑलरेडी से वीडियो अपलोड कर रखे हैं, प्लीज़ आप जाके एक बार जरूर चेकआउट करें, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों न्यू हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपके सब्सक्राइब चैनल सब्सक्राइब करने से, लाइक एंड शेयर कमेंट्स करने से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।